जावा शेल, अ प्रोग्राम में इंटीजर की रेंज को समझा था और उसकी रेंज में जाना था कि किस रेंज पर हम काम कर सकते हैं, कैसे ओवर्फ्लो और अंडर्फ्लो हो जाता है जब हम ये बर्स्ट वेल्यू करते थे, माइनस वान और प्लस वान. अब हम जानेंगे बाइट के बारे में जो हमारा अगला प्रिमिटेव डाटा टाइप है, इसमें हम बिल्कुल वैसे ही प्रोग्राम डिखेंगे, इसकी मिनिमम वैल्यू और मैक्सिमम वैल्यू हम उसकी इन बिल्ड क्लास से निकालेंगे, और उसके बाद इसको हम स्क्रीन मे display करवा देंगे system.out.println की मदद से और short में भी यही short को भी हम declare करेंगे short एक data type है जिसको हमने declare किया my minimum short से और उसकी inbuilt class से जो big short है उसमें हम अपनी minimum value call करवा लेंगे और maximum value भी अब हम इसे इस program को run करके देखते हैं run हो रहा है और आप देख सकते हैं byte की minimum value क्या आ रही है minus 128 और byte की maximum value 127 आप देख सकते हैं integer के comparatively इसकी value कितनी कम है ऐसे ही short में भी कि यह minus 32768 और maximum value इसकी है 32767 वो भी integer के comparatively कम है पर byte के comparatively यह ज़ादा है अब हमने यह जान लिया होगा कि यह इसकी value कम है तो इसका फाइदा हमारे programs में कैसे देखे जब भी हम program byte या short data type यूज़ करके बनाएंगे तो यह memory आपकी बहुत ही कम लेगा और इसमें इसके मताबिक ही range के values डाल सकते हैं बहुत बड़ी values इनमें नहीं डाल सकते हैं तो हमारा program access करना बहुत ही ज़ादा fast हो जाएगा क्योंकि यह कम memory लिता है बट आजकल के computers इतने efficient आ रहे हैं और इतनी अच्छी memory है तो हमें अब इस बात से डरने की ज़रूरत नहीं है सलेहम अराम से integer या long भी ले सकते हैं जब भी memory की अब कोई भी problem नहीं है मैं यह तब बता रहे हूँ जन cases में memory की problem है तो वो byte या short यूज़ करके अपना program बना सकते हैं इसमें कोई error आने की वो नहीं होगी occurrence नहीं होगी कोई भी error की occurrence नहीं होगी अब इसके बारे में थोड़ा हम और भी जानेंगे मैं आपको बताऊंगी जैसे कि small data types है जो हमारी less space लेता है और easily access भी हो जाता है यह बात मैं आपको पहली बता चुकी हूँ अब मैं आपको बताऊंगी कि byte जो है वो कितनी space आपके computer में लेता है वो बिल्कुल 8 bits लेता है और bit बिल्कुल भी primitive data type नहीं है हाँ, boolean जरूर है इसके बारे में अपनी अगली वीडियो में पढ़ेंगे byte अगर 8 bit ले रहा है तो इसका मतलब इसकी width भी 8 ही है और short की value इससे थोड़ी सी मैं कहूंगी बड़ी है जो यह 16 bits लेता है और इसकी width 16 है और integer जो है 32 bits लेता है और इसकी width 32 है हमारा इसमें point यह बताने का है कि हर primitive data type अपनी अलग-अलग memory लेता है और integer जो है सबसे ज़्यादा अब तक memory ले रहा है अब हम जानेंगे अपने अगले primitive के बारे में primitive data type के बारे में वो है long एक value assign कर देते हैं long let it be x और इसकी value हम दे सकते हैं 100 मैं आपको बताना चाहूंगी दोस्तों यहां पर एक red line आ रही है और यह कह रहा है कि यह long definition को specify नहीं कर रहा है long जो है data type वो integer का भी double है so to specify कि यह number इतना बड़ा है कि हम यहां पर l लिखेंगे and remember it should not be the smallest one it should be the big one replace it with big l अगर हमने इसा big l के साथ replace कर दिया है और सारी problems ठीक हो रही है कह रहे है एक्स हमने पहले declare किया हुआ है तो हम यहां y declare करते है अब बिल्कुल वैसे ही जैसे हमने पहले किया था जी सारा हम उपर से उठाएंगे hit copy करते हैं इसके नीचे paste करेंगे हम long के लिए भी run करके देखेंगे कि इसकी क्या range आती है इसको select कीजिए हम यहां पर इसे replace कर सकते हैं short को long के साथ ज्यान रहे कि हमने यहां पर else चोटा करना है बाकी बिल्कुल सेम रहेगा यह class है long जो inbuilt class है इसरे हमने इसका l बड़ा लिखा है अब हम इसे run करेंगे और जानेंगे कि इसकी क्या range आ रही है यह दिखिए यह integer के करीबर double है जो हमने वहले values निकाली थी तो इसलिए इसे long कहा जाता है क्यूंकि इसकी value उससे भी बड़ी होती है और बात मैं बताना चाहूंगी दोस्तों कि अब हम देखेंगे कि हमने l लगाना क्यों जरूरी हमने यहाँ पर 100 l लगाया है पर हमने यह क्यों लगाया है मैं आपको एक और declaration के through बताना चाहूंगी suppose हम लेते हैं long z और इसकी value हम declare करते हैं जो हमारी एक मिन run करती हूं मैं यह हमारी वैसे यहाँ पर भी value mention होगी int की सबसे maximum value जो थी यह यह हम run करके आपको दिखाते हैं integer की range integer की range में हम उसका number दिखेंगे जो की यह है इसको आप copy कर लीजे और long की नई value में इसको fill कर दीजे कि आपको पता है integer की यह सबसे बड़ी value है और मैं चाहूंगी कि आप इससे दो तिन number extra ही लिख दीजे जैसे कि यह सबसे बड़ी value थी 6, 7, 8 और और भी लिख सकते हैं और यहां पर semicolon लगाके से close कर दीजे आपको यहां एक error दिखेगा यह error क्या है कि integer bit is, यह दिखेए, integer number 2 large वो इसले दे रहा है क्योंकि हमने यहां पर L नहीं लिखा एक बार आप L लिख देचिए तो यह अपने आप accept कर लेगा और कोई error नहीं दिखाएगा अब हम इसे print करवाते हैं यह दिखें यह print हो चुका है और इसकी value भी यह दे रहा है और without L दे रहा है अगर हम L नहीं लिखेंगे तो यह print नहीं करेगा यह हमें error दे देगा long के साथ big L लिखना बहुत जरूरी है यह specify करता है कि यह long data type का part है और यह long number है और यह इसी तरीकर से print होता है thank you दोस्तो मेरे अगले tutorial जरूर दिखेगा और अपना Java का course update रखेगा thank you please don't forget to like subscribe and share my page